स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। एंड इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। कुछ अपडेट SIR ने दिया है, कुछ अपडेट रेड सर ने दिया है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं SIR के द्वारा दिए गए अपडेट के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, SIR ने ये मैसेज गुरसिमिंदर सर को भी शेयर किया था एंड रेड सर को भी शेयर किया था। तो हमारे दोनों लीडर ने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जिसमें SIR ने बताया है कि पेमेंट्स के रिगार्डिंग या फिर हमारे अकाउंट्स के रिगार्डिंग जो भी थोड़े बहुत ग्लिचेस थे तो उनको सॉर्ट आउट कर लिया गया है और अगर कुछ बचे हुए हैं तो उनको वन बाय वन देखा जा रहा है, चेक किया जा रहा है, टेस्ट किया जा रहा है और सारी चीज़ें देखने के बाद वन बाय वन सभी को सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। और ये सारी चीज़ें कंप्लीट होने के बाद इसे टेस्ट किया जाएगा, चेक किया जाएगा और टेस्ट करने के बाद हमारा कार्ड पेमेंट्स अगेन इकोसिस्टम में लाइव हो जाएगा, जिसके थ्रू हम ओ कॉइन को सब्सक्राइब कर पाएंगे। एंड ये मैसेज गुरमिंदर सर ने रात में लगभग 12 बजे के आसपास शेयर किया था। तो मेरे हिसाब से जो भी ग्लिचेस रहे होंगे वो अभी तक सॉर्ट आउट कर लिए गए होंगे और अगर अभी भी कुछ बचे हुए हैं तो उसको टेक टीम देख रही है, वन बाय वन सभी को सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर गुरमिंदर सर ने यह भी बताया था कि ये सारा काम हो रहा है, प्रोसेस चल रहा है, होपफुली मॉर्निंग तक सब कुछ ओके हो जाना चाहिए फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग तो हो ही चुका है, उम्मीद है कि सब कुछ ओके हो गया होगा और अगर कुछ बचा हुआ है तो काम चल रहा है, बहुत ही जल्द वो भी ओके हो जाएगा। तो हमें यहाँ पर ध्यान रखना है, इकोसिस्टम के साथ बने रहना है। कार्ड पेमेंट्स अगेन किसी भी समय इकोसिस्टम में लाइव हो सकता है, जिसके थ्रू आप अपने ओ कॉइन को सब्सक्राइब कर पाएंगे। और अब हम बात करते हैं रेड सर के द्वारा दिए गए कुछ और भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें रेड सर ने भी बताया है कि यस्टरडे जो भी प्रॉब्लम हुआ जिसके बारे में हम सभी जानते हैं तो वो सब कुछ सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा और अभी तक वो सब कुछ सॉर्ट आउट कर भी लिया गया होगा और अगर कुछ बचा हुआ है तो उसके रिगार्डिंग ऑलरेडी काम चल रहा है फ्रेंड्स। आपको हम सभी को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी रिगार्डिंग टेक टीम एज सर सभी लोग जानते हैं। और विड्रॉल के रिगार्डिंग रेड सर ने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया है कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में विदाउट सेल्स कोई कमीशन दिख रहा है, ओ कॉइन दिख रहा है जो बाय ग्लिस कंपनी के द्वारा आ गया है, तो उसके साथ छेड़खानी नहीं करनी, उसको आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। विड्रॉल के रिगार्डिंग आपको वहां पर नहीं सोचना है फ्रेंड्स, इस पॉइंट को आप लोग ध्यान रखिएगा। और रेड सर ने यह भी बताया है कि हमारे इकोसिस्टम अकाउंट के रिगार्डिंग जो भी प्रॉब्लम हुआ था, जो भी ग्लिचेस था, तो उसको सॉर्ट आउट कर लिया गया है और अगर कुछ बचे हुए हैं तो उसके रिगार्डिंग ऑलरेडी काम चल रहा है, बहुत ही जल्द उसको भी सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। So don't use the system. अगर आपके अकाउंट में, अगर आपके इकोसिस्टम अकाउंट में कुछ प्रॉब्लम अगर आपको दिख रहा है तो उस अकाउंट को यूज मत कीजिए, लेकिन लॉगिन करके आप चेक करते रहिए। जब भी आपके अकाउंट में सब कुछ ठीक ठाक दिखाई दे उसके बाद आप यूज कीजिए फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं है। सो इकोसिस्टम में ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन भी आने वाला है। यहाँ पर रेड सर ने अपनी फीलिंग बताई थी कि कुछ ही घंटे में, अभी तक तो I think 8-9 घंटे हो गए हैं ऐसा कोई अपडेट दिए हुए, तो उन्होंने बोला था कि इकोसिस्टम में बहुत ही जल्द एक ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आने वाली है SIR की तरफ से, तो उसके लिए हम सभी को वेट करना है, इंतजार करना है। जो भी इन्फॉर्मेशन होगा इकोसिस्टम में आ जाएगा फ्रेंड्स। एंड SIR ने रेड सर को भी मैसेज दिया था, तो रेड सर ने भी यहाँ पर एक्सप्लेन किया था कि जो भी प्रॉब्लम हुआ है यस्टरडे उसके बारे में SIR और टेक टीम सभी लोग जानते हैं, अच्छे से जानते हैं, काम चल रहा है, कुछ को सॉल्व कर लिया गया, मतलब जो ग्लिचेस थे उसको सॉर्ट आउट कर लिया गया। अगर थोड़ी बहुत बचे हुए तो उसके रिगार्डिंग ऑलरेडी काम चल रहा है। और कार्ड पेमेंट्स जो हमारा ऑप्शन है जिसके थ्रू हम ओकन को सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो वो बहुत ही जल्द इकोसिस्टम में इनेबल होने वाला है। एंड SIR ने अपनी उम्मीद बताई थी कि नेक्स्ट ट्वेल्व आवर्स के अंदर, यानी कि नेक्स्ट बारह घंटे के अंदर कार्ड पेमेंट इकोसिस्टम में इनेबल हो जाएगा। तो SIR को ये अपडेट दिए हुए, यानी कि रेड सर को ये अपडेट दिए हुए मेरे हिसाब से I think नौ दस घंटे हो चुके हैं, तो बहुत ही जल्द इकोसिस्टम में कार्ड पेमेंट्स इनेबल हो जाना चाहिए, ऐसी उम्मीद है फ्रेंड्स। तो इकोसिस्टम को चेक करते रहिए फ्रेंड्स, उम्मीद है कि किसी भी समय इकोसिस्टम में कार्ड पेमेंट्स लाइव हो सकता है जिसके थ्रू हम ओ को सब्सक्राइब कर पाएंगे। और अगर हम अभी की बात करें, जिस समय ये ऑडियो वीडियो में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इस समय मैंने अपना इकोसिस्टम अकाउंट चेक किया है, तो अभी तक तो कार्ड ऑप्शन यहाँ पे लाइव नहीं हुआ है, लेकिन उम्मीद है बहुत ही जल्द इकोसिस्टम में लाइव हो जाएगा। सो प्लीज़ इकोसिस्टम को आप लोग चेक करते रहिए। और यहाँ पर रेड सर ने बताया था कि सिर्फ यहाँ पे थोड़ा बहुत ग्लिचेस था जो सॉर्ट आउट कर भी लिया गया है, अगर थोड़ा बहुत बचा हुआ तो उसके रिगार्डिंग काम चल रहा है, बहुत ही जल्द वो भी ओके हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है फ्रेंड्स। रेड सर ने यह भी बताया था कि अगर आपके इकोसिस्टम अकाउंट में कोई प्रॉब्लम दिख रहा है तो आपको तुरंत सपोर्ट को मेल करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, थोड़ा सा वेट करने की ज़रूरत है। आप मिनिमम ट्वेंटी फोर आवर वेट कीजिए, अगर तब भी आपका अकाउंट ओके नहीं होता, तब भी जो प्रॉब्लम आपको दिख रहा है वो ओके नहीं होता है, then आपको यहाँ पर सपोर्ट को मेल करना है। तुरंत मेल करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ घंटे वेट कीजिए, अपने तरफ से उसको ओके करने के लिए ट्राई कीजिए, और अगर ओके नहीं होता है तो उसके लिए कुछ समय दीजिए, मैं भी वो ऑटोमेटिकली ओके हो जाए, ठीक है। और अगर मिनिमम 24 घंटे के अंदर वो ओके नहीं होता है, then support को यहाँ पर मेल जरूर करना है फ्रेंड। तो ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखिए। सो, अगर आपके इकोसिस्टम अकाउंट में यस्टरडे कुछ ग्लिचेस दिखा था जो ऑटोमेटिकली हुआ था, जैसे कि यहाँ पर कुछ लोगों का कहना है, कुछ लोगों का मैसेज आया था कि सूरज जी मेरे अकाउंट में ऑटोमेटिकली ओ कॉइन दिख रहा है जो मेरे सेल्स के रिगार्डिंग नहीं है, यानी कि मेरे ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा कोई सेल्स जनरेट नहीं हुआ है, तो ये ओ कॉइन ऑटोमेटिकली कंपनी के द्वारा मेरे अकाउंट में दिख रहा है। तो ऐसा अगर कोई प्रॉब्लम हुआ है, या फिर अगर आपका ओ कनेक्ट ऑटोमेटिकली सब्सक्राइब हो गया है, पर्सनली आपने कुछ नहीं किया ओ कनेक्ट को सब्सक्राइब करने के लिए, ऑटोमेटिकली आपका ओ कनेक्ट सब्सक्राइब हो गया, मतलब आपने पेमेंट नहीं किया, आपने पैसा पे नहीं किया, ऑटोमेटिकली आपका हो गया। अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम यस्टरडे आपको आपके अकाउंट में देखने को मिली है और अगर वो अभी तक ओके नहीं हुआ है, तो अब यहाँ पर आपको सपोर्ट को मेल करना है फ्रेंड्स। क्या क्या मेल करना है यहाँ पर ध्यान रखिएगा, आपका ओ फाउंडर का रजिस्टर्ड ईमेल आईडी यानी कि अल्टरनेट ईमेल आईडी, आपके उस इकोसिस्टम का ओ मेल आईडी, साथ में उसका स्क्रीनशॉट, जो भी प्रॉब्लम आपको हुआ है, मान लीजिए कि ओ कॉइन ऑटोमेटिकली आपके इकोसिस्टम में आ गया माई वॉलेट में, सो माई वॉलेट में जो दिख रहा है वो कॉइन उसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वो भी शेयर कर दीजिए। और अगर आपका ओ कनेक्ट ऑटोमेटिकली सब्सक्राइब हो गया है तो मार्केट प्लेस में जाइए, जहां पर लिखा होता है ओ कनेक्ट सब्सक्राइब्ड, तो उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये दो तीन चीज़ें सपोर्ट को मेल कर दीजिए और प्रॉब्लम में मेंशन कर दीजिए जो भी आपके साथ हुआ है कि आपने पर्सनली कुछ नहीं किया है, ये ऑटोमेटिकली आपके इकोसिस्टम में, आपके माई वॉलेट में या फिर मार्केट प्लेस में दिख रहा है, ऐसा मैसेज कर दीजिए। जो भी रिप्लाई होगा वो टीम आपको देगी और जो भी काम होगा वो टीम देख लेगी फ्रेंड्स। आपको अपना काम कर देना है, तो ये आपको काम जरूर करना अगर ऐसा कुछ हुआ है और अगर अभी तक ओके नहीं हुआ है तो। और आपको मेल कहाँ से करना है, अपना ओ फाउंडर अकाउंट लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद माई प्रोफाइल के पास जो सपोर्ट का टैब दिया गया, ऑप्शन दिया गया, उस पर क्लिक करके आप सपोर्ट को मेल कर सकते हैं कंप्लीट डिटेल्स के साथ में फ्रेंड्स। तो ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखिए, क्योंकि इस समय जो कुछ भी हो रहा है इसके बारे में एज सच टीम सभी लोग जानते हैं, तो उसको चेक करके डबल चेक करके ओके कर दिया जाएगा। और एक बात यहाँ पर ध्यान रखिए फ्रेंड्स, onpassive एक रियल बिजनेस है, सो जो आपका नहीं है उसे आपको नहीं दिया जाएगा और जो आपका है उसे कंपनी आपसे नहीं लेगी। कहने का मतलब है कि जो आपका है वो आपका है और जो आपका नहीं है वो आपका नहीं है फ्रेंड्स। ये बात आप लोग ध्यान रखिए, क्योंकि onpassive एक रियल बिजनेस है। तो अगर बाय ग्लिच आपके इकोसिस्टम अकाउंट में कुछ दिखा है तो उसे बहुत ही जल्द सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। और ये जो कुछ भी हुआ है, जो भी ग्लिच हमें देखने को मिला है, वो थर्ड पार्टी की वजह से हुआ। थर्ड पार्टी हम सभी जानते हैं, मर्चेंट पेमेंट प्रोसेसर, तो ये सारी चीज़ें यहाँ से हुई हैं। और एक पॉइंट यहाँ पर मैं अगेन बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि अगर यस्टरडे आपके अकाउंट से डबल पेमेंट कट हो गया है या फिर ज़्यादा पेमेंट कट गया है आपके अकाउंट से, तो वो आपके इकोसिस्टम वॉलेट में ही वापस आ गया होगा या फिर वापस आ जाएगा फ्रेंड्स। आपका जो फंडिंग वॉलेट होता है आपके इकोसिस्टम में, वहाँ पर वापस आ जाएगा और उस फंड को आप अदर प्रोडक्ट्स को बाय करने में यूज़ कर पाएंगे। तो इतना आप लोग ध्यान रखिए, वापस आ गया होगा या फिर वापस आ जाएगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके बारे में मुझे आपसे बात करनी थी। उम्मीद करता हूँ कि ये सभी पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव जरूर लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।